जय जगन्नाथ दोस्तों, चलिए आज हम जानते हैं कि hajam mantra क्या है। बोले तो हम कुछ इधर उधर से ज़्यादा खा लिए, भोजन अच्छा था, हाँ, खा खा कर ज़्यादा खा लिए और इतना बड़ा पेट हो गया है, हजम नहीं हो रहा है, पेट पर हाथ अपने आप चले जाता है, हम्म, भारी भारी लगता है, सुनने का जी करता है। ज़्यादा खाने से क्या होगा, आलसी होगा ना, आलसी होगा, सुनने को जी करेगा, कुछ नहीं करने के लिए मन करेगा। तो अगर एक्सीडेंटली ऐसा कुछ हो गया है तो हिंदू संस्कृति के अनुसार हम एक मंत्र है जिसको तीन बार पढ़ना है और पढ़ते समय पर अपने पेट के ऊपर हाथ घुराना है, राउंड की गोल गोल की तरह घुराना है और तीन बार पढ़ने के बाद और तीन फूंक मारना है अपने पेट को, ठीक है। आप दूसरे को भी कर सकते हैं ऐसे, दूसरा का भी अच्छा कर सकते हैं, आ, लेकिन ये कोई हजमला जैसा चीज़ नहीं है कि ज़्यादा खा लिया, मंत्र तो हमारे पास है, चलो ज़्यादा खा कर इसे पढ़ देते हैं, ऐसा नहीं है। <clears throat> आ, आ, परिस्थिति कुछ ऐसा जटिल हो तो आप इसे प्रयोग कर सकते हैं। ये कोई खेलने का या हंसी मजाक का चीज़ नहीं है, जैसे हम medicine यूज करते हैं उस तरह नहीं है। लोगों के काम में आए, लोगों के असुविधा के दूर करने के लिए मंत्र आप यूज कर सकते हैं। चलिए <clears throat> सुनते हैं ये मंत्र को। मंत्र है आतापी भक्ष्यते जेन वात पित्त महाशूल समुद्र सुसय बारी अगस्ती बड़वानल। फिर से सुनिए, आतापी भक्ष्यते जेन वात पित्त महाशूल समुद्र सुसय बारी अगस्ती बड़वानल। आतापी भक्ष्यते जेन वात पित्त महाशूल समुद्र सुसय बारी अगस्ती बड़वानल। अगस्त्य ऋषि के नाम के अनुसार ये मंत्र है। तीन बार इसको पढ़ना है और तीन बार फूकना है अपने पेट को, पढ़ते समय हाथ घुराना है पेट में, ठीक है। तो दोस्तों लोगों को ज़रूर शेयर करना, लेकिन इसका सदुपयोग करना, ठीक है। जय जगन्नाथ। अच्छा लगे तो शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। आगे आगे हम आपके लिए ऐसे ऐसे नया नया वीडियो लाते रहेंगे। जय जगन्नाथ।